हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल Cricket Gyan पर आप सभी दोस्तों का एक बार फिर दिल से स्वागत है। दोस्तों, हमने क्रिकेट के मैदान पर अक्सर देखा है कि विरोधी टीम के गेंदबाज किसी न किसी तरीके से बल्लेबाजों को उकसाते रहते हैं, जिसकी वजह से बल्लेबाज काफ़ी गुस्से में आ जाते हैं और इसका खामियाजा पूरी विरोधी टीम को कई बार भुगतना पड़ता है। दोस्तों, इसी को देखते हुए आज हम मेरी इस वीडियो के जरिए बात करेंगे गुस्से में खेली गई तीन विस्फोटक पारियों के बारे में, जिन्हें विरोधी टीम के गेंदबाज पूरी जिंदगी कभी नहीं भूल पाएंगे। आइए दोस्तों जानते हैं कि कौन सी हैं ये तीन विस्फोटक पारियां। दोस्तों, इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर आते हैं मुल्तान के सुल्तान वीरेंद्र सहवाग। दोस्तों, अगर बात की जाए वीरेंद्र सहवाग की तो इन्होंने साल 2004 में पाकिस्तान के खिलाफ मुल्तान टेस्ट में 309 रनों की तूफानी पारी खेली थी। दोस्तों, इस मैच में पाकिस्तान के तेज गेंदबाज शोएब अख्तर गेंदबाजी करते समय बार-बार वीरेंद्र सहवाग को कुछ ना कुछ अपशब्द बोल रहे थे। इसका खामियाजा यह हुआ कि वीरेंद्र सहवाग ने पूरी पाकिस्तानी गेंदबाजी की धज्जियां उड़ाते हुए 309 रन जड़ दिए। इस पारी को खेलने के बाद वीरेंद्र सहवाग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुद कहा था कि अगर शोएब अख्तर बार-बार मुझे ना उकसाते तो शायद मैं आज 309 रनों की पारी ना खेल पाता। दोस्तों, इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर आते हैं साउथ अफ्रीका के ओपनर बल्लेबाज हर्शल गिब्स। दोस्तों, अगर बात की जाए हर्शल गिब्स के बारे में तो इन्होंने साल 2005 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मात्र 111 गेंदों पर 15 चौके और 7 छक्कों की हेल्प से 175 रनों की तूफानी पारी खेली थी। हर्शल गिब्स की यह पारी इसलिए भी खास थी क्योंकि इस मैच में साउथ अफ्रीका की टीम ऑस्ट्रेलिया द्वारा दिए गए 434 रनों के विशाल लक्ष्य का पीछा करते हुए मैच जीत गई थी। एक इंटरव्यू के दौरान हर्शल गिब्स ने खुद कहा था कि यह पारी उन्होंने बेहद गुस्से में खेली थी। हर्शल गिब्स के अनुसार हम ऑस्ट्रेलिया की टीम को बताना चाहते थे कि हम भी किसी से कम नहीं हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे ऊपर पहले नंबर पर आते हैं सिक्सर किंग के नाम से मशहूर युवराज सिंह। दोस्तों, अगर बात की जाए युवराज सिंह के बारे में तो इन्होंने साल 2007 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंग्लैंड के तेज गेंदबाज स्टुअर्ट ब्रॉड की लगातार छह गेंदों पर छह छक्के जड़ दिए थे। इस मैच में युवराज सिंह की इंग्लैंड के ऑलराउंडर एंड्रू फ्लिंटॉफ के साथ मैदान पर कुछ गर्मा-गर्मी हो गई थी, जिसका खामियाजा इंग्लैंड के तेज गेंदबाज स्टुअर्ट ब्रॉड को भुगतना पड़ा। एक इंटरव्यू के दौरान युवराज सिंह ने खुद कहा था कि अगर एंड्रू फ्लिंटॉफ के साथ उनकी गर्मा-गर्मी ना हुई होती तो शायद मैं छह गेंदों पर छह छक्के नहीं लगा पाता। दोस्तों, आप हमें कमेंट करके बताएं आपको इन तीनों में से सबसे ज़्यादा यादगार पारी कौन सी लगती है। प्लीज़ दोस्तों, कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय ज़रूर दें।